पाने वाले समय में डाक्टर मोहन यादाव जी बहुत अच्छा काम करी और जो राजपाल का अभीभासन था प्रदेश को आगे ले जाने वाला है नश्चत रूप से विकास के लाने ही हम बने हैं और विकास कर हैं अच्छा लग रहा है बहुत दुनों बाद पास साल के अंतर के बाद आए हैं तो नो नो लग रहा हूँ और अभी चुके जो च्छोटो है मात सपत ग्रण और राजपाल के अभीभासन को हा तो उपर सब लग बक्ष चर्चा चल लाई है बक्ष और बक्ष दोनों तरब के लोगों ने कह लई अपनी अपनी अब बाद में समापन के सब मुख मंत्री जी अपनी बात कहे हैं और जो राजपाल का अभीभासन था बहुत अच्छा प्रदेश को आगे ले जाने वाला है और निश्चत रूप से भारती जन्ता पारटी के जैसा कहना है कि हम सब का साथ हूं सब का विकास उसी को लेकर के जो अभीभासन था उस पर धन्यबाद पर चर्चा हो रही है सब ही लोग बड़े बड़े लोग बोलने नव सत्र है नई सरकार है नए मुक्ष मंत्री हैं तो कशो नई उम्मीद हैं भी भारती जन्ता पारटी तो हमेसा आगे बढ़ने का काम करती है शिवराज जी भी जब आए थे तो लोगों को लगता था के नए हैं पता नहीं कितन सब्सक्राइब करते हैं तो अब किते लिए जाने पूरों करें किसानों की तरक्की हो सके मुक्ष जोई है कच्छू गाउं हमाएं छूटे हैं पानी के लाने जहां पहुंचनी बाराव पानी तो कोई नई परियोजना मन्जूर करा के उनके खेतों पानी पहुंचा पर का रहे हैं कई जारी के नए ने लोगन को मौका मिला आप भी बरिष्ट हो गए हैं तो जो है आपको भी कच्छू उम्मीद है का यूर मंत्री मंत्री अब दो जो तो मुक्ष मंत्री को विश्यसादीकार है पार्टी जो भी जुम्मवारी तेह करती है भार्टी इंता पार्टी का कार करता कभी अपना रॉल तैह नहीं करता उसका क्या रॉल पार्टी के अंदर है वो पार्टी तैह करती है जो भी भूमी का जो भी जुम्मवारी मिले कि उसका निर्वान करें चुनाओं के जो वोटिंग के बाद जो है काउंटिंग के बीच म आपको स्वास्थी तनक डिश्टर्ब होगा, अस्पताल में आपको प्रिमान पत्र पोँचे, अब जनता के बीच पोँचे हैं। हम जनता के बीच में रहे दो तीन दिन रहे थे, फिर सत्रा का उस फिर बापस आगए, अब बस सूदे दमो जा रहा है, जनता ही के बीच में भीच पोँचे हैं। A Club University The Move will guide you towards a bright future, 28 acres of Lush Green Campus, largest campus of Bundelkhand, experienced and dedicated faculty, 50 future ready courses, 312 different schools, separate course and ground for sport, fully equipped lab and workshop, safe and fully equipped separate hostel for girls.